शादी का सीजन है, शॉपिंग भी करनी है और कोरोना का भी डर है। ऐसे में आपको घबराने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। बिग ब्लिस है आपके साथ। अभी डाउनलोड करें बिग ब्लिस ऐप और सिर्फ 10 मिनट में पाए अपना सारा सामान। बिग ब्लिस, खुशियों की अपनी दुकान।
नमस्कार दोस्तों, आईएफएल सिक्योरिटी में आपका स्वागत है। हम चर्चा करेंगे weekly equity commodity currency market के आउटलुक में। इस आउटलुक में हमें जानेंगे कि पिछला हफ्ता कैसा रहा और आने वाले हफ्ते के लिए इंपॉर्टेंट टेक्निकल लेवल्स और मार्केट का ट्रेंड कैसा रह सकता है। तो सबसे पहले अगर हम equity मार्केट की बात करें तो हमने देखा डाउ जोन्स करीबन एक परसेंट की गिरावट के साथ ट्रेड हुआ। वहीं सेंसेक्स और निफ्टी में भी पॉइंट एट जीरो से ज़्यादा परसेंट की गिरावट देखने को मिली। सेंसेक्स करीबन अठावन या एक सौ बावन के स्तर पर बंद होता हुआ देखा गया। निफ्टी करीबन सत्रह हज़ार तैंतालीस के स्तर पर बंद होती हुई देखी गई। हालांकि हमने यहाँ पर लोअर लेवल से एक रिकवरी भी आते हुए देखी। तो कहीं ना कहीं अगर हम देखें तो equity मार्केट का जो ट्रेंड है वो एक साइडवेज ट्रेंड में जाता हुआ दिखाई दे रहा है। टेक्निकल पर्सपेक्टिव से मार्केट एक रेंज वन मूवमेंट में ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है। जो रेंज है वो नीचे में करीबन सोलह हज़ार आठ सौ से लेकर ऊपर में सत्रह हज़ार आठ सौ पचास की बनी हुई है। अगर हम यहाँ सपोर्ट की बात करें निफ्टी की तो सपोर्ट सोलह हज़ार आठ सौ से लेकर सोलह हज़ार चार सौ, रेजिस्टेंस सत्रह हज़ार छः सौ से लेकर सत्रह हज़ार आठ सौ पचास का रहेगा। अगर मार्केट सत्रह आठ सौ पचास के ऊपर ब्रेक करता है तो हम एक अच्छा फ्रेश ब्रेकआउट देखेंगे जो कि ऊपर में करीबन अठारह हज़ार पाँच सौ तक के लेवल को छू सकता है। तो अगर हम देखें तो equity मार्केट एक साइडवेज ट्रेंड में है, यहाँ पर सपोर्ट रेजिस्टेंस के बीच ट्रेड करना चाहिए। अब हम बात करते हैं कमोडिटी मार्केट की। हमने देखा कमोडिटी मार्केट में पिछला हफ्ता काफ़ी शानदार रहा। जैसा हमने प्रेडिक्ट किया था बुलियंस में, बेस मेटल में और crude में, वैसा ही ट्रेंड यहाँ पर देखने को मिला। हमने देखा gold का भाव करीबन 2.48% की गेंस के साथ उनचास हज़ार एक सौ चौदह के स्तर पर बंद होता हुआ देखा गया। इंटरनेशनल मार्केट में भी 1860 डॉलर के ऊपर के लेवल देखने को मिले। अगले हफ्ते के लिए हमें लगता है gold के भाव में कंटिन्यूस तेजी का ट्रेंड बना रहेगा। यहाँ पर इंपॉर्टेंट सपोर्ट अड़तालीस हज़ार छः सौ और अड़तालीस हज़ार दो सौ, रेजिस्टेंस उनचास हज़ार पाँच सौ से लेकर उनचास हज़ार नौ सौ के बीच रहेगा। एक्सपेक्टेड है अगले हफ्ते भी gold के भावों में तेज़ी देखी जा सकती है और ऊपर में टारगेट उनचास हज़ार पाँच सौ से लेकर उनचास हज़ार नौ सौ तक हो सकता है और इंटरनेशनल मार्केट में gold का भाव अठारह सौ पचासी डॉलर को छू सकता है। सिल्वर के अंदर भी हमने एक अच्छी शानदार तेज़ी आते हुए देखी। सिल्वर के भाव मोर देन तीन परसेंट से तेज़ी के साथ ट्रेड होते हुए देखे गए और करीबन बासठ हज़ार नौ सौ अठासी के स्तर पर ट्रेड होते हुए देखे गए। सिल्वर के अंदर भी ट्रेंड पॉजिटिव रहा। बुलियंस में सेफ हेवन डिमांड की वजह से हमने यहाँ पर तेज़ी बनते हुए देखी। जियोपॉलिटिकल टेंशन और इन्फ्लेशन की वजह से भावों को सपोर्ट मिलता हुआ दिखाई दिया। हमें लगता है कि अगले हफ्ते में सिल्वर के भावों में भी तेज़ी का रुख बना रहेगा।
सिल्वर के लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट इकसठ हज़ार आठ सौ से लेकर साठ हज़ार पाँच सौ, रेजिस्टेंस चौंसठ हज़ार दो सौ से लेकर पैंसठ हज़ार पाँच सौ। यहाँ पर अगर हम देखें तो करीबन सिल्वर एक्सपेक्टेड है अगले हफ्ते 25 डॉलर को छू सकती है और डोमेस्टिक मार्केट में चौंसठ हज़ार दो सौ से लेकर पैंसठ हज़ार पाँच सौ के स्तर को मार्केट छू सकती है। तो यहाँ पर खरीदारी का ट्रेड रहेगा। अब हम बात करते हैं बेस मेटल की। बेस मेटल में हमने शानदार रिकवरी आते हुए देखी। कॉपर के भाव सवा एक परसेंट से ज़्यादा तेज़ी के साथ ट्रेड करते हुए देखने को मिले और करीबन सात सौ अड़सठ के स्तर पर बंद होते हुए होते हुए देखने को मिले। हालांकि हमने यहाँ पर 780 से ऊपर के भी लेवल देखे थे। कॉपर के अंदर इन्वेंट्री कम होने की वजह से और साथ में इंडस्ट्रियल डिमांड बढ़ने की वजह से भावों को सपोर्ट मिलता हुआ दिखाई दिया। कॉपर के लिए अगले हफ्ते के लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट 750 से लेकर 735, रेजिस्टेंस सात सौ पिचासी से लेकर 805 का रहेगा और एक्सपेक्टेड है यहाँ पर भी ट्रेंड पॉजिटिव रह सकता है और ऊपर में कॉपर के भाव सात सौ पिचासी से लेकर सात सौ पचानवे को छू सकते हैं। जिंक में भी ट्रेंड पॉजिटिव रहा। जिंक के भाव करीबन 2.03% के गेंस के साथ तीन सौ चार पचहत्तर के स्तर पर बंद होते हुए देखे गए। यहाँ पर भी हमने एक अच्छी तेज़ी बनते हुए देखी। जिंक के लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट दो सौ छियानवे से लेकर 290, रेजिस्टेंस 307 से लेकर 314 का रहेगा और एक्सपेक्टेड है यहाँ पर अगले हफ्ते लेवल 307 से लेकर 314 के स्तर को जिंक छू सकता है। वहीं अगर हम एल्युमिनियम की बात करें तो यहाँ पर भी हमने सवा तीन परसेंट के गेंस आते हुए देखे। एल्युमिनियम के लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट दो सौ सैंतालीस से लेकर 240, रेजिस्टेंस दो सौ अट्ठावन से लेकर दो सौ चौंसठ का रहेगा। यहाँ पर भी खरीदारी का ट्रेड बना के चल सकते हैं। अगले हफ्ते के लिए टारगेट करीबन दो सौ अट्ठावन से लेकर दो सौ बासठ का हो सकता है। अब हम बात करते हैं निकल की। निकल के अंदर करीबन सवा एक परसेंट की गेंस के साथ सत्रह सौ छियासठ के स्तर पर निकल बंद होता हुआ देखा गया। हालांकि निकल में हमने रेंज वन मूवमेंट देखी, मगर यहाँ पर लोअर लेवल से खरीदारी देखने को मिली। निकल में इंपॉर्टेंट सपोर्ट 1730 से लेकर 1700, रेजिस्टेंस 1810 से लेकर 1850 रहेगा। एक्सपेक्टेड है यहाँ पर भी लोअर लेवल पर खरीदारी का ट्रेड देखने को मिल सकता है और निकल में जो रेंज है 1730 से लेकर 1810 की रहेगी और एक्सपेक्टेड है 1810 के ऊपर के टारगेट निकल में देखने को मिल सकते हैं। अब हम बात करते हैं crude oil की। crude oil ने हालांकि पिछले तीन चार हफ्तों से कंटिन्यूस पॉजिटिव ट्रेंड दे रहा था, इस हफ्ते भी करीबन 0.28% के गेंस के साथ crude के भावों में 6,921 के स्तर पर बंद होते हुए देखे गए। इंटरनेशनल मार्केट में भी हमने चौरानवे डॉलर तक के लेवल आते हुए देखे। crude में अगर हम देखें तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट सपोर्ट 6,750 से लेकर 6,480, रेजिस्टेंस 7,100 से लेकर 7,380। एक्सपेक्टेड है अगले हफ्ते crude oil के भावों में तेजी का रुख कायम रहेगा और ऊपर में 7,100 से लेकर 7,200 तक के लेवल crude में देखने को मिल सकते हैं। नेचुरल गैस की बात करें तो यहाँ पर हमने जैसे एक्सपेक्ट किया था कि भाव डाउन रहेंगे तो वैसे ही यहाँ पे ट्रेंड डाउन देखने को मिला। नेचुरल गैस के भावों में करीबन 15% से ज़्यादा की तेजी, 15% से ज़्यादा की गिरावट देखने को मिली और भाव करीबन दो सौ पचानवे पॉइंट तीस के स्तर पर बंद होते हुए देखे गए। और ये गिरावट हम पिछले दो हफ्तों से कंटिन्यूस देख रहे हैं। हमें लगता है नेचुरल गैस के भावों में आने वाले दिनों में और नरमी देखने को मिल सकती है और नेचुरल गैस के भाव नीचे 280 से लेकर 265 के स्तर को छू सकते हैं। यहाँ पर इंपॉर्टेंट सपोर्ट 260 और ऊपर में रेजिस्टेंस 315 का रहेगा। नेचुरल गैस के अंदर भी बिकवाली का ट्रेड ले सकते हैं और भाव नीचे करीबन 280 से लेकर 265 के स्तर को छू सकते हैं। यहाँ पर बिकवाली का ट्रेड ले सकते हैं।
अब हम बात करते हैं करेंसी की। करेंसी की अगर बात करें तो यहाँ पर हमने देखा यूएसडी आईएनआर डेप्रिसिएशन के साथ ट्रेड होता हुआ देखा देखा गया। यूएसडी आईएनआर में हमने करीबन एक तेज़ी देखी 0.72 परसेंट के गेंस के साथ 75.39 के स्तर पर रुपी बंद होता हुआ देखा गया। एक डेप्रिसिएशन का मोड रुपी में देखने को मिला। डॉलर में तेज़ी आने की वजह से हमने यहाँ पर एक जो है रुपी में गिरावट देखी। यहाँ पर इंपॉर्टेंट सपोर्ट 74.90 से लेकर 74.40, रेजिस्टेंस 75.80 से लेकर 76.30 का रहेगा। एक्सपेक्टेड है यूएसडी आईएनआर में अगेन हम डेप्रिसिएशन देख सकते हैं, मींस डॉलर के अंदर खरीदारी का ट्रेड बना के चल सकते हैं। ऊपर में डॉलर का भाव पिचहत्तर अस्सी से लेकर छिहत्तर बीस तक देखने को मिल सकता है। अब हम बात करते हैं जीबीपी आईएनआर की। यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट है 101.70 से लेकर 101.10, रेजिस्टेंस 102.80 से लेकर 103.60 का रहेगा। यहाँ पर भी खरीदारी का ट्रेड एक्सपेक्टेड है और यहाँ पर टारगेट ऊपर में 102.80 से लेकर 103.60 के लेवल देखने को मिल सकते हैं। पिछले हफ्ते जीबीपी आईएनआर करीबन 0.72 परसेंट के गेंस के साथ 102.21 के स्तर पर बंद होता हुआ देखा गया। अब हम बात करते हैं agriculture कमोडिटी की। हमने देखा agriculture कमोडिटी में एक मिला जुला रुख देखने को मिला। हालांकि ग्वार के भाव फ्लैट लेवल पे क्लोज होते हुए देखे गए। करीबन छः हज़ार तीन सौ उनतीस के स्तर पर ग्वार सीड के भावों में हमने क्लोजिंग देखी, जो कि एक फ्लैट क्लोजिंग है। वहीं अगर हम सपोर्ट की बात करें तो यहाँ पर 6150 का इंपॉर्टेंट सपोर्ट है और रेजिस्टेंस करीबन 6500 का रहेगा। यहाँ पर हमें लगता है कि लोअर लेवल पर खरीदारी का ट्रेड बना के चल सकते हैं। ऊपर में टारगेट करीबन 6500 तक देखने को मिल सकता है। अगर हम वहीं कॉटन सीड oil केक की बात करें तो जहां हमने पिछले दो हफ्तों से गिरावट देख रहे थे, वहीं ये हफ्ता एक शानदार रिकवरी के साथ देखने को मिला और करीबन चार परसेंट से ज़्यादा की गेन हमने कॉटन सीड oil केक में देखे और ऊपर में बत्तीस सौ इकसठ के स्तर आते हुए देखे गए। कॉटन सीड oil केक में ट्रेंड पॉजिटिव है, क्योंकि अगर हम पूरे कॉटन पैक की बात करें तो यहाँ पे कंटिन्यूसली एक ट्रेंड पॉजिटिव देखने को मिला। हमें लगता है कॉटन सीड oil केक में खरीदारी का ट्रेड ले सकते हैं। ऊपर में टारगेट चौंतीस सौ रुपये तक देखने को मिल सकता है। यहाँ पर इंपॉर्टेंट सपोर्ट इकतीस सौ बीस का रहेगा। वहीं अगर हम मसालों की बात करें जो कि सबसे ज़्यादा आउट परफॉर्मेंस दिखाई agriculture कमोडिटी में, तो यहाँ पर हमने कोरिएंडर को चुना है। कोरिएंडर के भाव करीबन साढ़े तीन परसेंट के गेंस के साथ दस हज़ार आठ सौ अड़तीस के स्तर पर देखने को मिले। एक्सपोर्ट डिमांड, लोअर एकरेज और अच्छी डोमेस्टिक डिमांड की वजह से कोरिएंडर के भावों में तेजी देखने को मिली। एक्सपेक्ट कर रहे हैं कोरिएंडर के भावों में कंटिन्यूस तेजी का माहौल यहाँ पर रह सकता है और ऊपर में भाव ग्यारह हज़ार तीन सौ से लेकर ग्यारह हज़ार छः सौ को छू सकते हैं। तो खरीदारी की सलाह मसालों में भी रहेगी। आशा करते हैं आपको ये वीकली आउटलुक पसंद आएगा। आप अपने पोर्टफोलियो में हमारी सलाह को ज़रूर देख सकते हैं। आशा करते हैं आपको ये पोर्टफोलियो, आपको ये वीकली आउटलुक पसंद आएगा। I F L commodity currency के अकाउंट को एक्टिवेट करें और इस वीडियो का को अपने पोर्टफोलियो में जो हमारी एडवाइस है उसको आप शामिल कर सकते हैं। हम पिछले कई दिनों से इसको हम कंटिन्यूसली पोस्ट करते हैं जो कि आपको अपने ट्रेडिंग में हेल्पफुल देगा। धन्यवाद।
फ्रेश दूध और सब्जी के लिए अब घंटों इंतजार नहीं। बिग ब्लिस पर ऑर्डर करें और 10 मिनट में पाएं अपने घर फ्रेश दूध और सब्जी। तुरंत डाउनलोड करें बिग ब्लिस ऐप, खुशियों की अपनी दुकान।